टीवी के फेमस सीरियल भाबी जी घर पर है के एक्टर मलखान सिंग यानी एक्टर दीपेश भान का निधन हो गया है इस ख़वर के आने के बाद सभी को एक बड़ा जटका लगा है दीपेश के अचानक हुए निधन से शोकेस टार और क्रू मेंबर्स शोक में डूब गए हैं रिपोर्ट्स के मुदाबिक दीपेश सनिवार को सुबह क्रिट खेल रहे थी ऐसे में वो अचानक जमीन पर गिर पड़ी जिसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया अस्पताल में डॉक्टर्स ने उन्हें मृत गोशित कर दिया सीरियल में सीरियल में मोहनलाल तिवारी का किरदार ने भाने वाले एक्टर रोहिताश गौड ने दीपेश भान के निधन पर शोग जताया है उन्होंने एक इंटर्वियू में कहा है आज हमारा शूट पर जाने का टाइम थोड़ा लेट था तो मुझे लगा कि वो जिम के बाद सीधा क्रिकेट खेलने चले गए होंगे यहीं उनकी फिटनेस का रोटीन था लेकिन खेलते हुए वो अचानक गिरे और गिर के विहोस हो गए हम सभी के लिए ये एक बड़ा जटका था रोहताश ने आगे बताया है के दीपेश उन लोगों मैंसे थे जो अपनी हेल्थ का काफी ध्यान रखते थे वो फिटनेस की काफी फिक्र रखते थे उन्होंने कहा है के मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं अपने एमोशन को कैसे बया करूं हम सभी हमारी पूरी टीम फिलहाल उनके घर पर है एक्टर दीपेश भान का इस तरीके से चला जाना उनके फैंस के लिए और शो को चहाने वालों के लिए यकिनन एक बड़ा जटका है विरो रिपोर्ट इंडिया पोश नियूज